हेलो दोस्तों, Vijay Academy में आपका स्वागत है और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं pedagogy पर क्लास नंबर ट्वेंटी। इसके अंदर हम बात करेंगे कि पाठ्यचर्या के क्या महत्वपूर्ण एमसीक्यू है, साथ ही साथ जो हमने आपको इससे पहले वाले वीडियो में नेशनल फ्रेमवर्क वाला जो पॉइंट आपको पढ़ाए थे उसकी क्या जो रिपोर्ट थी जो एनसीईआरटी ने जारी करी थी उस वो आपको किस तरह से सिलेबस में हेल्प कर सकती है ये भी हम आपको बताएंगे। और साथ ही साथ हम अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं, तो जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियोस हम डालें उसका तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि जो भी स्टूडेंट घर से तैयारी कर रहे हैं उनकी हेल्प हो। और अगर आपको कहीं कुछ डाउट आता है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, और साथ ही साथ आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। देखिए pedagogy में जो हम पढ़ रहे हैं आपको पता है कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पाठ्यचर्या वाला, तो ये पूरा कहीं ना कहीं आज फाइनल हो ही जाएगा। ये पाठ्यचर्या वाला हम पूरा का पूरा टॉपिक पढ़ रहे हैं, इससे संबंधित ही आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एमसीक्यूज। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है पाठ्यक्रम को अधिक उपयोगी बनाने हेतु आवश्यक है। जो आपका पाठ्यक्रम है अगर आपको उसको अधिक उपयोगी बनाना है, ज़्यादा यूजफुल बनाना है तो क्या आवश्यक है? भारतीय अर्थव्यवस्था का ज्ञान होना, भारतीय संस्कृति का ज्ञान, भारत का भौगोलिक ज्ञान या भारत के इतिहास का ज्ञान। तो पाठ्यक्रम को अधिक उपयोगी बनाने के लिए आपको ज्ञान होना चाहिए भारतीय संस्कृति का ज्ञान। इसका सही उत्तर है बी, इसका सही उत्तर है, लगा लीजिए ये उसका सही उत्तर है भारतीय संस्कृति का ज्ञान। बात करते हैं अब हम अगले प्रश्न पर। एक अच्छी पाठ्य पुस्तक अनिवार्य रूप से कैसी होनी चाहिए? आकर्षक रूप से सजी हुई। बिल्कुल एक अच्छी पाठ्य पुस्तक, आप जो कोई भी बुक खरीदने जाते हैं या कुछ खरीदने जाते हैं तो या कोई भी पाठ्य पुस्तक है तो कैसी होनी चाहिए? बिल्कुल आकर्षक और अच्छी सजी हुई होनी चाहिए, बिल्कुल त्रुटियों से रहित होनी चाहिए, ये भी बात सही, त्रुटियों से रहित, बिल्कुल ये बात भी सही कहती है ये। साथ ही साथ रोचक उदाहरणों से भरी हुई, मतलब अच्छे अच्छे उसमें एग्जाम्पल से दिए जाने चाहिए, ये भी बात सही है। और चित्रों से भरी हुई, मतलब उसके अंदर जो वो चित्र है, जो डायग्राम, ये भी सही। अब आप मान लीजिए इसमें उपरोक्त तो सभी का तो ऑप्शन है नहीं, तो अब आप क्या लगाएंगे? आपको अगर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, एक अच्छी पाठ्य पुस्तक अनिवार्य रूप से कैसी होनी चाहिए, यहाँ पे देखिए अब आपको क्या करना है, देखिए आपको सारे पॉइंट सही लग रहे होंगे, तो अब आपको यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात है वो क्या है कि अनिवार्य रूप से, मतलब उसमें ये चीज़ तो होनी ही चाहिए, इसके बिना तो बुक बननी ही नहीं चाहिए, अनिवार्य। और यहाँ पर उपरोक्त सभी का ऑप्शन भी नहीं है, तो फिर जाकर आते हैं कि जो मोस्ट मेन कंटेंट क्या है, तो हाँ जो मेन कंटेंट की बात हो रही है कि देखिए आकर्षक रूप से सजी हुई ठीक है, उदाहरण अच्छे हों, चित्रों से भरी हुई, ये सब बात मतलब बुक में अगर कम भी है तो भी ठीक है, लेकिन जो मेन बात है वो है त्रुटियों से रहित। सबसे इंपॉर्टेंट है कि भैया जो उसमें जो भी किताब आप ला रहे हैं वो कैसी होना चाहिए, उसमें गलतियां नहीं होनी चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर हो जाता है वो हो जाता है त्रुटियों से रहित। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप जरूर मार्क कर लें।
अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। मुक्त विद्यालय प्रणाली निर्धारित करती है, क्या निर्धारित करती है? पाठ्यचर्या को निश्चित समय में पूरा करना, पाठ्यचर्या जो छात्रों की आवश्यकता से जुड़ी हो तथा जिसे वे अपनी गति अनुसार पूरा कर सके, पाठ्यचर्या को पूरा करने के लिए कोई निश्चित समय सीमा नहीं, औपचारिक विद्यालयों की पाठ्यचर्या को ही मुक्त विद्यालयों में लागू करना। तो देखिए जो मुक्त विद्यालय प्रणाली निर्धारित करती है वो क्या निर्धारित करती है? वो निर्धारित करती है, जिसका सही उत्तर है वह है बी, पाठ्यचर्या जो छात्रों की आवश्यकता से जुड़ी हो, मतलब जो उनकी आवश्यकता उससे जुड़ी होनी चाहिए तथा जिसे वे अपनी गति अनुसार पूरा कर सके। यह इसका ऑब्जेक्ट है। मुक्त विद्यालय प्रणाली निर्धारित करती है तो वो ये निर्धारित करती है। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। आपने नोट कर लिया होगा, आप नोट कर लिया करें, अपना वीडियो को रोक रोक कर इसे आप नोट कर लेते जाएं। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। पत्राचार्य पाठ्यक्रम निदेशालय की स्थापना सबसे पहले कहाँ हुई थी? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट, इसे आप लगा लें, मोस्ट टाइम भी क्वेश्चन है, जरूर ये पूछा जा सकता है आपसे कि भैया पाठ्य पत्राचार्य पाठ्यक्रम निदेशालय की स्थापना सबसे पहले कहाँ हुई थी? फर्स्ट सबसे पहले कोलकाता में विश्वविद्यालय में, दिल्ली विश्वविद्यालय में, मुंबई विश्वविद्यालय में, चेन्नई या मद्रास विश्वविद्यालय में। तो इसका जो सही उत्तर है वह है बी, दिल्ली विश्वविद्यालय में सबसे पहले हुई थी। अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जरूर इसे आप याद ही कर ले। किसकी? पत्राचार्य पाठ्यक्रम निदेशालय की स्थापना सबसे पहले कहाँ हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाता है दिल्ली विश्वविद्यालय में। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। एक शिक्षक के लिए पाठ्यचर्या का अर्थ है, मतलब एक टीचर के लिए पाठ्यचर्या का क्या अर्थ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। किसी विषय की विषय वस्तु को परिभाषित करना, अध्ययन हेतु विषय चुनना, विद्यालय में प्राप्त किए गए छात्रों के समस्त अनु, अनुभव, संगठित पाठ्य सहगामी क्रियाएं। देखिए ये जो आपको अगर क्वेश्चन होगा ये आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा लग रहा होगा कि यार इसका क्या आंसर होगा कि एक शिक्षक के लिए वो किसकी बात कर रहा है, वो टीचर की बात कर रहा है कि एक शिक्षक के लिए पाठ्यचर्या का क्या अर्थ होना चाहिए। तो देखिए विद्यालय में प्राप्त किए गए छात्रों के अनुभव, मतलब वो जो एक टीचर है वो बच्चों से स्कूल में क्या सीख रहे हैं उनसे उनके समस्त अनुभव। तो इसका सही उत्तर हो जाता है सी। अब बात करते हैं अगले प्रश्न में। देखिए जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये आप जरूर नोट करते जाएं, इनसे जरूर सीधे के सीधे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए आप नोटबुक बनाएं। काफ़ी बच्चे स्टूडेंट नोट्स बना रहे हैं, आप भी नोट्स बनाइए जो लोग नोट्स नहीं बना रहे हो।
देखिए, कक्षा में छात्रों और शिक्षक में पाठ्य विषय वस्तु पर वाद विवाद होने पर होने का क्या परिणाम होगा? अनुशासनहीनता आएगी, शिक्षकों में अयोग्यता आ जाएगी, शिक्षा के स्तर में सुधार होगा, पाठ्यक्रम पूरा नहीं होगा। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि कक्षा में छात्रों और शिक्षक में पाठ्य विषय वस्तु पर वाद विवाद होने पर क्या होगा। मतलब ये बोल रहे हैं कि जो पाठ्य विषय वस्तु है उस पर वाद विवाद हो रहा है, मतलब यहाँ आप उसे लड़ाई या झगड़े से मत लीजिए। वाद विवाद मतलब उनका कहना है कि सर इसमें ये चीज़ और डालिए, उनका कहना है कि ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट, इस तरह की बात हो रही है यहाँ पर। तो क्या होगा ये बताइए आप। तो इसका अनुशासनहीनता आ जाएगी, शिक्षकों में अयोग्यता आ जाएगी, शिक्षा के स्तर में सुधार होगा या पाठ्यक्रम पूरा नहीं होगा। तो जो इसका सही उत्तर हो जाता है वो हो जाएगा शिक्षा के स्तर में सुधार होगा। मतलब देखिए क्या होगा, जो बच्चे होंगे, जो चाइल्ड होंगे, वो भी, जो स्टूडेंट होंगे वो भी क्या होंगे, वो सिलेबस को पढ़ेंगे और वो अपने ना कंटेंट बताएंगे कि सर आप विषय वस्तु में ये चीज़ें भी इंक्लूड करें। या वाद विवाद का मतलब आपको लड़ाई झगड़े से नहीं लेना है। यहाँ के मतलब वो भी कहेंगे कि सर इसके अंदर ये ये टॉपिक और आप डाल दीजिए, ये टॉपिक ज़्यादा रिलेवेंट है, ये मतलब हमें ज़्यादा समझ में आएंगे और ज़्यादा हमारे लिए उपयोगी होंगे। यहाँ यह बात हो रही है। आज इस वाद विवाद को लड़ाई झगड़े से मत लेना। अगर आप ऐसा ले लेते तो क्या होता, आपका ये जो आंसर है वो गलत हो जाता। तो इसलिए इसका ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाए तो आप उनकी शब्दावली को समझे क्वेश्चन की। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। स्कूल में छात्रों के लिए विभिन्न कक्षाओं से संबंधित विषय की पाठ्य पुस्तकों का चयन किसे करना चाहिए? शिक्षक को जो विषय पढ़ा रहा है, विषय विशेषज्ञ शिक्षकों की समिति को, मुख्य अध्यापक को, कक्षा शिक्षक को। देखिए स्कूल के छात्रों के लिए विभिन्न कक्षाओं से संबंधित विषय की पाठ्य पुस्तकों का चयन, मतलब आप जो स्कूल में आज जैसे आप नाइन्थ में तो आपको कौन सी क्लास लगती है, टेंथ में तो कौन सी, इलेवेंथ में है तो कौन सी, इस तरह की पाठ्य पुस्तकों का चयन किसको करना चाहिए तो आपको ही पता है कि पूरा पूरा एक समिति होती है उसके द्वारा ये चयन किया जाता है। तो देखिए ये बिल्कुल सरल क्वेश्चन हो जाता है आपके लिए कि विषय विशेषज्ञों ये जो शिक्षकों की समिति है उसे चयन करना चाहिए। इसका सही उत्तर हो जाता है बी। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। कक्षा में पाठ्य पुस्तक का प्रयोग किया जाना चाहिए अधिगम उद्देश्यों की पूर्ति के लिए, मतलब जो आप लर्निंग है जो सीख रहे हो उसके उद्देश्य की पूर्ति के लिए, नए स्तर स्थापित करने के लिए, पढ़ाई को परिसीमित करने के लिए, विचारों और प्रत्ययों की व्याख्या के लिए। तो देखिए जो पाठ्य पुस्तक का प्रयोग होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, लर्निंग के लिए होना चाहिए बिल्कुल। तो इसका जो सही उत्तर हो जाता है अधिगम उद्देश्यों की पूर्ति के लिए, ये इसका सही उत्तर है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। पाठ्यक्रम निर्माण में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान रखना चाहिए, मतलब जब आप पाठ्यक्रम का निर्माण कर रहे हैं तो आपको मुख्य रूप से क्या बात का ध्यान रखना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिक्षा के उद्देश्यों को छात्रों की आवश्यकता और रुचि एवं योग्यता को, शिक्षण अनुसंधानों को। तो देखिए जब भी आप कोई भी पाठ्यक्रम का निर्माण करें तो आपको क्या करना चाहिए, एक तो शिक्षा के क्या उद्देश्य है आपको यह तो ध्यान रखना ही चाहिए, साथ ही साथ आपको छात्रों की आवश्यकता, रुचि एवं योग्यताओं का भी ध्यान रखना चाहिए। जब आप अगर उनकी जो छात्र होते हैं उनकी रुचि का, उनकी योग्यता का ध्यान रखेंगे तो क्या होगा, उन्हें वो सब्जेक्ट अच्छा लगेगा, उनके उस सब्जेक्ट के प्रति दिलचस्पी होगी, तो वो सब्जेक्ट को अच्छे से सीखेंगे और वो लंबे समय तक उस सब्जेक्ट को, उस विषय को रिटेन कर सकेंगे, मतलब उसको अपने दिमाग में रख सकेंगे। तो ये पाठ्यक्रम के निर्माण में इन दोनों ही बातों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाता है वो हो जाता है डी, ए और बी दोनों। ये इसके आंसर है ए और बी दोनों। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। कुछ समय बीतने के बाद पाठ्य पुस्तकें क्यों बदल देनी चाहिए? ये बोल रहे हैं कि भैया कुछ समय मतलब यहाँ पर अब आपको यूँ नहीं कि आप मान लीजिए एक साल की तैयारी करते हैं, एक, एक सब, एक मतलब एक साल की तैयारी से मतलब यूँ कि आप जैसे नाइन्थ में आए तो या टेंथ में या इलेवेंथ में, तो आप क्या होता है एक साल उस बुक्स को पढ़ते हैं, उसके बाद आप क्या करते हैं आप अगली क्लास में चले जाते हैं। तो यहाँ कहने का मतलब यह नहीं है क्वेश्चन का, क्वेश्चन का कहने का मतलब ये है कि कुछ समय बीतने के बाद मतलब एक स्पेसिफाइड टाइम ड्यूरेशन के बाद जो आपके सिलेबस में चेंजेस होता है तो वो क्यों होता है, यह पूछ रहा है क्वेश्चन कि कुछ समय बीतने के बाद पाठ्य पुस्तकें क्यों बदल देनी चाहिए। शिक्षकों को निरंतर अध्ययनशील रखने के लिए यह आवश्यक है। प्रकाशकों की आय को घटाने के लिए यह आवश्यक है। ज्ञान में वृद्धि के साथ साथ पाठ्य पुस्तकों का बदलना आवश्यक है, क्योंकि छात्र एक ही पाठ्य पुस्तक पढ़ते पढ़ते उगता मतलब उब जाएगा, यहाँ उब जाएगा लिख लीजिए आप, उब जाएगा, उब जाते हैं। तो क्या होगा इसका आंसर, कुछ समय बीतने के बाद पाठ्य पुस्तकें क्यों बदलनी चाहिए? तो इसका जो सही उत्तर हो जाता है, देखिए यहाँ क्या ना हमको शिक्षकों को निरंतर अध्ययनशील रखना है, ना ही ये प्रकाशकों की आय बढ़ानी या घटानी है, या छात्रों को उबाना है। जो सही इसका जो ऑब्जेक्ट होता है क्यों बदलते हैं कि ज्ञान में वृद्धि हो सके। ज्ञान में वृद्धि के लिए आपका जो सिलेबस में आप जो देखते हैं बदलाव आता है वह ज्ञान में वृद्धि के लिए आता है कि ज्ञान में वृद्धि के साथ साथ पाठ्य पुस्तकों का बदलना आवश्यक है। मतलब जो आपकी बुक्स है, जो आपका सिलेबस है वो क्यों चेंज करते हैं, ताकि आपके क्या हो, ज्ञान में वृद्धि हो, इसके लिए आपके सिलेबस में बदलाव किए जाते हैं। देखिए 2011 में जो एग्जाम हुई थी, उसके बाद जो अभी एग्जाम हो रही है, इनमें कहीं ना कहीं उन्होंने सिलेबस को थोड़ा सा चेंज करा हुआ, मॉडिफाई करा, तो क्यों करते हैं, ताकि आपके ज्ञान में क्या हो, वृद्धि हो। तो अब अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। ये किसी कारण से यदि आपका पाठ्यक्रम पूरा नहीं होता है और इसी बीच आपको एक विवाह समारोह में सम्मिलित होना है तो आपको क्या करना चाहिए? पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए अपने किसी साथी शिक्षक की सहायता ले, सहायता लेनी चाहिए, विवाह में सम्मिलित नहीं होना चाहिए, पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए अतिरिक्त कक्षाएं लेनी चाहिए या उपरोक्त सभी। तो देखिए आपको क्या है, आप क्या हुआ है कहीं भी मतलब आप कहीं कोई आपका पाठ्यक्रम पूरा नहीं है और आपको क्या हुआ इसी बीच में आपको एक विवाह समारोह में भी सम्मिलित होना है, तो आपको क्या करनी चाहिए, मतलब आप क्या करेंगे कि आपका सिलेबस या पाठ्यक्रम भी पूरा नहीं हुआ है और आपको विवाह में भी सम्मिलित होना, तो आप क्या करेंगे, तो आपको क्या आप किसी साथी शिक्षक की सहायता लेनी चाहिए, विवाह में सम्मिलित नहीं होना चाहिए, या आपको पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए अतिरिक्त कक्षा लेना चाहिए, उपरोक्त तो सभी। तो इसका जो सही मोस्ट अप्रोप्रिएट सबसे अच्छा आंसर है ये कि पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए आपको अतिरिक्त कक्षा लेनी चाहिए। आप ये मत सोचना, आप एग्जाम में होते तो मुझे पता आप क्या करते हैं, आप बोलते विवाह में सम्मिलित नहीं होना, तो ऐसा आपको नहीं करना है। आपको क्या करना है, आपको एडिशनल पढ़ाई करके आपको काम को कवर करना है, आपके सिलेबस को, पाठ्यक्रम को कंप्लीट करना है। तो किसी कारण से यदि आप पाठ्यक्रम पूरा नहीं हो पाए तो आपको क्या करना है, आपको अतिरिक्त कक्षा लेना है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। ये आपने नोट कर लिया होगा, जिन्होंने भी नहीं नोट किया वो एक बार रोक ले, वीडियो को नोट कर ले। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। एक अच्छी पाठ्यपुस्तक वह है जो अन्य विशेषताओं के अतिरिक्त अनिवार्य रूप से सम्मिलित करती है। क्या मतलब एक अच्छी पाठ्यपुस्तक है क्या है कि उसकी अन्य विशेषताओं के अतिरिक्त अनिवार्य रूप से वो सम्मिलित करती है। क्या करती है, गृह कार्य के बहुत से अभ्यास, प्रकरणों की सूची, परीक्षकों को निर्देश, शिक्षकों को निर्देश। तो देखिए जो एक अच्छी पुस्तक होती है वो किसको निर्देश देती है, वह शिक्षकों को निर्देश देती है। इसका जो सही उत्तर हो जाता है वो हो जाता है डी। एक अच्छी पाठ्यपुस्तक वह है जो विशेषताओं के अतिरिक्त अनिवार्य रूप से सम्मिलित करती है शिक्षकों को निर्देश। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय मतलब जो आपकी जो मतलब पढ़ाई जाए वो कैसा हो, छात्र केंद्रित शिक्षण हो, मतलब बिल्कुल जो बच्चे स्टूडेंट उनको टारगेट करती हुई हो, तो उसका छात्र केंद्रित शिक्षण का आशा है। शिक्षण में छात्रों का पूर्ण सहयोग लेना, सभी छात्रों को निःशुल्क शिक्षा देना, छात्रों को मनमानी करने की छूट देना, प्रत्येक छात्र की आवश्यकता का ध्यान रखना। तो देखिए जो बालक केंद्रित या शिक्षक केंद्रित होती है वो कैसा शिक्षण होता है कि उसके अंदर जो भी बालक है उसकी जो आवश्यकता है उसके अनुसार या उसको ध्यान में रखकर उसे शिक्षा दी जानी, तो यह इसका ऑब्जेक्ट होता है। इसका सही उत्तर हो जाता है डी, प्रत्येक छात्र की आवश्यकता का ध्यान रखना ही छात्र केंद्रित शिक्षण का आशय है। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। यह आपने नोट कर लिया होगा। पाठ्यक्रम लोचशील होना चाहिए, यदि ऐसा नहीं होगा तो ये हमने आपको देखिए इससे पहले जब हमने आपको ये टॉपिक पढ़ा रहे थे, इससे पहले वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर आप इससे पहले वाला वीडियो देखें। और साथ ही साथ अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, साथ ही साथ कमेंट भी कर सकते हैं। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और साथ ही साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, और बेल सब्सक्राइब जरूर करो और इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियोस डाले उसका आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले। और जिन लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो वे क्या करें, आप सभी आप चैनल में जो बेल आइकन का है उसे देखिए आपने प्रेस करा है या नहीं। अब बात करते हैं इस प्रश्न में, यह हमने आपको इससे पहले वाले वीडियो में पढ़ाया है।
कि पाठ्यक्रम लोचशील हो, नहीं होना चाहिए और ये उसमें विविधता और लोचशील होनी चाहिए। यदि ऐसा नहीं होगा तो क्या होगा, छा, वह छात्रों में लोकप्रिय नहीं होगा, वह सामाजिक भावना को प्रोत्साहित नहीं कर पाएगा, वह विषय केंद्रित हो जाएगा, उससे अलग अलग व्यक्तित्व वाले छात्रों का विकास नहीं होगा। तो अगर देखिए पाठ्यक्रम फ्लेक्सिबल नहीं होगा तो क्या होगा, उससे अलग अलग व्यक्तित्व वाले छात्रों का विकास नहीं हो पाएगा। ये इसका सही उत्तर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप मार्क कर लीजिए। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। छोटे छात्र छात्रों के लिए शिक्षा का माध्यम होना चाहिए अंग्रेजी भाषा में, क्षेत्रीय भाषा में, मातृभाषा में या राष्ट्रभाषा में। तो जो छोटे छात्र होते हैं उनके लिए कौन सी भाषा अपनानी चाहिए, मातृभाषा अपनानी चाहिए, ये याद रखिए। चलिए बात करते हैं अब हम अगले प्रश्न पर। क्या आप समझते हैं कि बालकों और बालिकाओं दोनों के लिए ए लिए समान एक ही पाठ्यचर्या हो? मतलब दोनों ही जो चाहे बालक हो या बालिका हो, दोनों के लिए एक जैसी पाठ्यचर्या होनी चाहिए। जी नहीं, दोनों की पाठ्यचर्या बिल्कुल अलग अलग होनी चाहिए। ऑप्शन फर्स्ट है जी हाँ, रोजगार के योग्य बनाने की शिक्षा दोनों के लिए समान रूप से जरूरी है। जी नहीं, जो थर्ड पॉइंट है, बालकों बालिकाओं के लिए पाठ्यचर्या उनकी शारीरिक एवं भावनात्मक आवश्यकताओं के अनुरूप होनी चाहिए। जी हाँ, दोनों में कोई अंतर नहीं होना चाहिए। तो देखिए जो आप आप ही खुद ही सोचिए कि आपको इस आंसर देने में कोई कठिनाई है? बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। आप आप सभी लोगों ने स्कूल से पढ़ाई करी है और जो आप आप स्कूल में चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉय बॉयज़ हो, सबको साथ में पढ़ाया जाता है और सभी को साथ में एक जैसा सिलेबस पढ़ाया जाता है, चाहे आप बॉय हो या आप गर्ल हो, आपने स्कूल में देखा सबको सेम टू सेम सिलेबस पढ़ाया जाता है। तो आपको कोई कन्फ्यूज़न होना ही नहीं चाहिए। इसके आंसर देने में आपको इसका जो सही आंसर है वो क्या, जी जी हाँ, दोनों में कोई अंतर नहीं होना चाहिए। दोनों का जो सिलेबस है वो कैसा होना चाहिए, सेम टू सेम होना चाहिए। और आप अभी सब स्कूल से पढ़कर आए हैं, आप सभी को पता भी है कि आप सभी को जो सिलेबस पढ़ाया चाहे क्या पढ़ाया वो बिल्कुल सेम पढ़ाया है। तो बिल्कुल इसका जो उत्तर है वो डी है, यह आपने नोट कर लिया होगा। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। छात्रों के लिए तैयार की गई पाठ्यचर्या उत्पादकता उन्मुख होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए जिसमें लोचशीलता हो, सार्थक होनी चाहिए, उपरोक्त सभी। तो देखिए जो छात्रों के लिए तैयार की गई पाठ्यचर्या है वो कैसी होना चाहिए, उसमें एक तो उत्पादकता उन्मुख होनी चाहिए, प्रोडक्टिव होनी चाहिए वो, साथ ही साथ कैसी हो, फ्लेक्सिबल हो, मतलब हर स्टूडेंट हर विद्यार्थी के अनुसार वो ढल सके, और साथ ही साथ कैसी हो, सार्थक हो, मतलब यूज़फुल होनी चाहिए, उपयोगी होनी चाहिए। तो बिल्कुल जो छात्रों के तैयार की गई पाठ्यचर्या उसमें ये सभी के गुण होने ही चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर हो जाता है वो हो जाता है डी, उपरोक्त सभी। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर।
आप एक शिक्षक होने के नाते पाठ्यक्रम सहभागी क्रियाओं के प्रति क्या दृष्टिकोण रखते हैं? सक्रिय, नकारात्मक, उपेक्षापूर्ण या निष्क्रिय? देखिए आप एक टीचर हैं और आपने क्या बोला कि जो पाठ्यक्रम हो वो सहभागी क्रियाओं मतलब सहभागी मतलब आप सब आपस में मिलकर कोई एक्टिविटी के माध्यम से सीखे, तो आप टीचर का दृष्टिकोण उसके प्रति कैसा होना चाहिए? सक्रिय होना चाहिए, नकारात्मक होना चाहिए, उपेक्षापूर्ण होना चाहिए या निष्क्रिय होना चाहिए? तो कैसा होना चाहिए एक शिक्षक का? सक्रिय होना चाहिए, मतलब आपको पॉजिटिव रहना चाहिए आपको। तो इसका जो सही उत्तर हो जाता है ए, सक्रिय। अब बात करते हैं हम आगे। देखिए पाठ्यचर्या विकास के क्या उपागम है, ये उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कि इससे कुछ पूछा जा सकता है, फिर भी मुझे ऐसा लगा कि रिलेवेंट हो सकता है और कहीं कुछ एक आधी क्वेश्चन इससे बन जाए, इसलिए मैंने इसे शामिल करा है। साथ ही साथ इसके आपको कुछ कॉन्सेप्ट हैं जो आपको फिर मैं बड़ी सरलता से और बड़े शॉर्ट में समझाऊंगा और आपको बड़ा ही शॉर्ट में नोट करना है। इसके इसमें पाठ्यचर्या विकास के उपागम में क्या है ये उपागम, पाठ्यचर्या विकास के उपागम। तो देखिए अगर इसका पॉइंट फर्स्ट की बात करें तो ये विषय केंद्रित उपागम होता है। ये आप नोट कर लीजिए, जो मैं हाईलाइट करते जा रहा हूँ आपको केवल इतना ही इतना नोट करना है कि इसके अंदर पहले हेडिंग का नाम नोट कर लीजिए, पाठ्यचर्या विकास के उपागम। इसके अंदर जो फर्स्ट पॉइंट है वह है विषय केंद्रित उपागम। तो ये क्या कहता है, चलिए बात इस पे बात करते हैं। विषय केंद्रित उपागम पे बात कर रहे हैं हम। देखिए सबसे पहले तो ये जो बात करता है विषय केंद्रित उपागम, इसमें कुछ कुछ आपको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बिंदुओं को मैं बता रहा हूँ, वो नोट करना है। देखिए विषय केंद्रित उपागम शैक्षिक अनुभवों के संगठन के लिए अधिकतम प्रयुक्त होने वाले उपागमों में से एक है। मतलब जो शैक्षिक अनुभव में अगर सबसे अधिक किसी का उपयोग प्रयोग होता है या प्रयुक्त होने वाला उपागम है तो कौन सा है? विषय केंद्रित उपागम। शैक्षिक अनुभवों में अधिकतम प्रयुक्त होने वाला उपागम है, जो अंडरलाइन कर रहा हूँ इसे नोट कर लीजिए आप, मैं इसे हाईलाइट भी कर दूंगा। साथ ही साथ क्या होता है कि जब भी आपको कोई उपागम की जो विषय वस्तु है वो कैसी होनी चाहिए, आपके अनुभव, इसमें एक तो सबसे पहले जो बात करता है, मेनली जो बात करता है ना विषय केंद्रित उपागम, ये अनुभव की बात करता है। इसमें एक ये बात आपको याद रखनी है। और साथ ही साथ क्या है, ये अधिकतम प्रयुक्त होने वाला उपागम है, ये आपको दूसरा पॉइंट नोट करना है। साथ ही साथ यहाँ जो तीसरा पॉइंट है ये आप इसमें नोट करिए, शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए विषय वस्तु में प्रवीणता ही मूल आधार है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं हम आगे कि देखिए ये जो विषय केंद्रित उपागम है, मतलब देखिए उसको शब्द को समझिए, विषय को केंद्र में रखा है, किसे केंद्र में रखता हुआ ये उपागम है विषय केंद्रित। तो देखिए यहाँ जो बात करता है वो यह है कि जो भी पाठ्यचर्या योजनाकार है, मतलब जो पाठ्यचर्या को बना रहा है उसका क्या दायित्व है, उसे क्या ध्यान में रखना चाहिए। उसे सबसे पहले तो जो भी विषय है स्वीकृत विषयों का क्या करना चाहिए निर्धारण, मतलब उसको विषय पता करना चाहिए कि कौन कौन से विषय है उसका। और साथ ही साथ फिर उसको ये पहले तो उसको विषय का निर्धारण करना होता है कि मतलब कौन कौन से विषय लेने होते हैं, चाहे हिंदी हो, चाहे अंग्रेजी, चाहे सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, गणित या कोई सा भी फिजिक्स, केमिस्ट्री कुछ भी हो, उसको सबसे पहले उन विषयों का ध्यान रखना चाहिए, निर्धारण करना चाहिए। और उसके बाद जब वो विषय का निर्धारण कर ले तो फिर उसे ये ध्यान करना चाहिए कि उसके अंदर फिर क्या क्या आएगा। तो यही लिखा है कि उसको ये निर्णय ले कि प्रत्येक वस्तु के अंदर क्या क्या आएगा, मतलब इस सब्जेक्ट के अंदर फिर उसे क्या क्या डालना है। जैसे आपने देखा होगा हिंदी तो बोलते हैं आप हिंदी में साहित्य डालते हैं, व्याकरण डालते हैं, कवि डालते हैं, उनकी पुस्तकें, संधि, समास, ये सब चीज़ें डाली जाती है। तो ये क्या क्या आएगा ये बात करता है। तो देखिए शैक्षिक आपको जो नोट करना है सारे अंडरलाइन वाले पॉइंट नोट कर लें आप। और आपको ये विषय केंद्रित है, मतलब इसमें विषय को ध्यान में रखा जाता है विषय केंद्रित उपागम में। और इसमें यह भी देखा जाता है कि जो पहले तो विषय का निर्धारण करना, साथ ही साथ उस विषय में क्या क्या कंटेंट आएंगे उसका ध्यान रखना, और साथ ही साथ ये क्या होता है शैक्षिक अनुभव अनुभव के संगठन के लिए सबसे ज़्यादा प्रयुक्त होने वाला एक उपागम है, ये आपको याद रखना है। इसके अंदर इतना ही नोट करना है आपको, ये नोट कर लीजिए आप। अब बात करते हैं हम आगे विस्तृत क्षेत्र उपागम। ये विस्तृत क्षेत्र उपागम क्या है? विस्तृत क्षेत्र उपागम की हम बात कर रहे हैं कि देखिए जो विस्तृत क्षेत्र उपागम होता है ये कैसा उपागम होता है। विस्तृत क्षेत्र उपागम ये एक, एक मतलब इसमें आपको ये डिज़ाइन का बदला हुआ रूप है, ये आपको बिल्कुल नहीं समझा, मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या करना है। जो विस्तृत क्षेत्र उपागम है आपको अब प्रॉपर दिख रहा होगा, इसके अंदर क्या होता है, जो भी विषय समान है मतलब एक जैसे विषय, उनको आपको क्या करना है, उनको आपस में जोड़ना है, समाकलित करना है, ताकि क्या हो आपको वो विषय अच्छे से और गहराई के साथ समझ में आ जाए। और बस यही इसका कहने का मतलब है। विस्तृत क्षेत्र उपागम का मतलब अपना क्या है, आपको क्षेत्र विस्तृत करना है। इसको आप ऐसे समझिए कि क्या करना है, आपको क्षेत्र विस्तृत करना है। वो आप क्षेत्र कैसे अपना बढ़ाएंगे, तो क्षेत्र बढ़ाने के लिए आपको कुछ नहीं, जो भी समान विषय है उनको क्या करना है, मिला लेना है या मिलाने का प्रयास करना है, ताकि आपको विषय अच्छे से समझ में आ जाए। बस यही लिखा है। यह उपागम अध्ययन के संपूर्ण क्षेत्र में संबंध ज्ञान बोध को एक व्यापक, आपको बिल्कुल इसकी लैंग्वेज कठिन, आप कुछ मत कीजिए, बस यही आप तो नोट कर लीजिए कि विस्तृत क्षेत्र उपागम क्या होता है। बोले यह ऐसा उपागम है जिसके अंतर्गत जो भी विषय समान है उनको हम आपस में क्या करते हैं, मिलाने का प्रयास करते हैं। यही नोट कर लीजिए, यहाँ पे लिखा है देखिए समान विषयों की विषय वस्तु को समाकलित करने का प्रयास किया जाता है ताकि क्या हो, आपका जो ज्ञान का क्षेत्र हो वो क्या हो, बढ़े। उदाहरण के लिए जीव विज्ञान का विस्तृत क्षेत्र उपागम में समान विषयों की विषय वस्तु को समाकलित करने का प्रयास किया जाता है। मतलब जो भी विषय है उससे जो उसका रिलेटेड पॉइंट्स है उसको आप क्या करते हैं, उसको आप मिला लेते हैं, समाकलित कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। बस इतनी सी बात कहता है ये विस्तृत क्षेत्र उपागम। ये आपको समझ चुके होंगे। ये वाला जो उपागम था ये क्या बात करता था आपका, विषय केंद्रित की विषय को ध्यान में रखो, उसमें क्या क्या आएगा, कंटेंट आएंगे वो, और ये सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाला उपागम है, ये आपको बात याद रखनी है। जो ये विस्तृत क्षेत्र उपागम के अंदर जो बात करते हैं वो क्या करता है कि आपको आपका जो विषय है, जो एक ही समान विषय है, वो उनको क्या करना है, आपस में जोड़ना है, समाकलित करना है, ताकि आपका जो ज्ञान का क्षेत्र है वो क्या हो, वृहद हो, बढ़े। ये आपका पॉइंट नंबर सेकेंड हो जाता है।
जो अब है सामाजिक समस्या का उपागम, ये क्या कहता है, देखिए उसमें लिखा ही क्या है, समाज किसको टारगेट कर रहे हैं, समाज को टारगेट कर रहे हैं। तो सामाजिक समस्या का उपागम क्या कहता है कि भैया समाज में क्या क्या, कौन कौन सी समस्याएं, कौन कौन से मुद्दे हैं, चाहे वो जनसंख्या के हों, चाहे वो किसी भी प्रकार के कोई वर्तमान में समाज में व्याप्त मुद्दे हों, और उन मुद्दों को किस तरह से दूर किया जा सकता है, उनकी समस्या को किस प्रकार से हल किया जा सकता है, ये कहता है सामाजिक समस्या का उपागम। कि हमको उन समस्याओं को पता करना है, उन समस्याओं के लिए लोगों को, बच्चों को, छात्रों को जागरूक करना है और उन समस्याओं को सुलझाना है। बस इतनी सी बात कहता है। पढ़ लेते हैं इसकी डेफिनेशन, काफ़ी कठिन कठिन वर्ड है, मैं आपको जो बता रहा हूँ। देखिए बस यही कि विद्यार्थी में सामाजिक मुद्दों और समस्याओं के बारे में क्या करना है, हमें जागरूकता आती है अगर हम उन्हें सामाजिक समस्या उपागम में आपको ये नोट करना है, और उनमें सुलझाने की योग्यता उत्पन्न हो जाती है। बिल्कुल हमको उन पर पहले तो मुद्दे बताना है, जब वो मुद्दों को उनको समझा देंगे, बता देंगे, उनमें उसके प्रति जागरूकता आ जाएगी तो उनमें उसको सुलझाने की योग्यता भी उत्पन्न हो जाएगी। सामाजिक समस्या में क्या क्या आ सकते हैं कि सामाजिक समस्या उपागम के माध्यम से पर्यावरण, प्रजातिवाद, जनसंख्या, संचार, तकनीकी जैसे विषयों पर पाठ्यक्रम भी विकसित किए जाते हैं। और देखिए सामाजिक समस्या अथवा मुद्दों का विश्लेषण करने के पश्चात अधिगम उद्देश्यों को निर्धारित किया जाता है। समस्या से संबंध किसी भी स्रोत से संगत विषय वस्तु को लिया जाता है। ये देखिए बड़ी कठिन कठिन लैंग्वेज है, मैंने आपको जो सरल में समझाया बस आप वो समझ लीजिए कि भैया सामाजिक समस्या उपागम क्या है। तो बोले भैया जो भी समाज में समस्याएं व्याप्त है उन समस्याओं के बारे में छात्रों को, विद्यार्थियों को जागरूक कराना, जो भी समाज में समस्याएं उन समस्याओं के बारे में छात्रों और विद्यार्थियों को जागरूक कराना, और जब वो जागरूक हो जाएंगे तो क्या होंगे, वो जो भी समस्या उसको सुलझाने की उनमें योग्यता भी विकसित हो जाएगी। और जो भी सामाजिक समस्या होती है उनको ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं, विषयों के जो पाठ्यक्रम है उसको विकसित करते हैं। जैसे ये यहाँ पर लिखा है कि विषयों पर पाठ्यक्रम विकसित किए जाते हैं, चाहे वो पर्यावरण हो, प्रजातिवाद हो, जनसंख्या हो, संचार हो, तकनीक जैसे विषयों पर। अध्येता केंद्रित उपागम, तो देखिए ये आपका चौथा पॉइंट है कि अध्येता केंद्रित उपागम क्या होता है। तो देखिए अध्येता केंद्रित जो उपागम है वह क्या कहता है, ये कहता है कि अधिगम एक ऐसी क्रिया है जिसमें हम अनुभवों द्वारा अपने व्यवहार में परिवर्तन करते हैं। हम देखिए इसका जो कहने का मतलब है अध्येता केंद्रित उपागम का, वो क्या कहने का मतलब है कि भैया हम उन चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से सीखते हैं, ज़्यादा अच्छे से समझते हैं जो कि हमारी वर्तमान की आवश्यकताओं को पूरा करती है, जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करती है। बस इतना सा आप नोट कर लीजिए कि अध्येता केंद्रित उपागम क्या है। तो बोले अध्येता केंद्रित उपागम एक ऐसा उपागम है जिसके अंदर जो हमारी जो भी इच्छाएं हैं, जो रुचि है, जो हमारी वर्तमान में आवश्यकता है, उन आवश्यकताओं की अगर पूर्ति होती है तो उसको अपनाया जाता है। बस यही लिखा है इसके अंदर, यही आपको लिख लीजिए। देखिए जिनसे अपनी इच्छाओं की पूर्ति होती है, जिनके द्वारा हम अपनी रुचि और ज़रूरतों को पूरा करते हैं।
पाठ्यचर्या विकास के इस उपागम में विद्यालय अनुभव द्वारा छात्रों को ऐसी विधियाँ सिखाने का प्रयास किया जाता है जिन्हें एक प्रभावी नागरिक समस्या समाधान तथा अपनी रुचि और ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उपयोग में लाता है। इस प्रकार पाठ्यचर्या योजना छात्रों में वर्तमान जीवन की आवश्यकताओं पर आधारित होती है। मतलब ये आपको मैंने बताया बड़े सरल शब्दों में कि आपको क्या करना है, जो भी आपकी वर्तमान में आवश्यकता है उन आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर अब या मतलब जो भी ऐसी आपकी आवश्यकता है या ज़रूरत है उसको जो पूरा करती है वो चीज़ों को आप अपनाते हैं। ये है अध्ययता केंद्रित उपागम। तो आपको समझ में आ गए होंगे कि इसके अंदर क्या है। मैं एक बार आपको शॉर्ट में रिवीजन भी करा दूंगा। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि पाठ्यचर्या विकास की क्या प्रक्रिया, एक बार शॉर्ट में हम रिवीजन करते चलते हैं ताकि आपको पूरे चारों के चारों जो महत्वपूर्ण पॉइंट थे वो समझ में आ जाए। देखिए हम बात कर रहे थे आज पाठ्यचर्या विकास के उपागम क्या क्या हैं। तो देखिए उपागम की अगर हम बात करें ना तो एक तो होता है विषय केंद्रित उपागम। विषय केंद्रित उपागम क्या बात कहता था, बस ये कहता था कि आपको क्या करना है, क्या विषय है आपका, उस विषय को ध्यान में रख के पहले तो हम विषय का निर्धारण करते हैं, चाहे वो हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान कोई से भी विषय हो सकते हैं। और साथ ही साथ वो विषय में क्या क्या आएगा आपको वो भी इसके अंदर डिसाइड करते थे। और साथ ही साथ ये शैक्षणिक विषयों में जो शैक्षिक अनुसंधान में सबसे शैक्षिक अनुभवों के संगठन के लिए अधिकतम प्रयुक्त होने वाला उपागम है, सबसे ज़्यादा प्रयुक्त होने वाला, ये पूछा जा सकता है कि सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाला उपागम कौन सा है, तो शैक्षिक विषय विषय केंद्रित उपागम सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाला उपागम में है। ये आप पूरा समझ चुके हैं। उसके बाद हम बात करते हैं विस्तृत क्षेत्र उपागम, जो भी विषय समान है एक जैसे उनको आपस में जोड़ना ताकि आपका ज्ञान क्या हो, वृहद हो। यह कहता है विस्तृत क्षेत्र उपागम कि जो विषय समान है उनको क्या करना है, एक दूसरे से, एक को दूसरे से जोड़ना ताकि आपका ज्ञान का क्षेत्र बढ़े। यह होता है विस्तृत क्षेत्र उपागम। <clears throat> अब बात करते हैं अगले पॉइंट पर, सामाजिक समस्या उपागम क्या कहता है कि जो भी समाज में समस्याएं व्याप्त हैं आप उनके बारे में विद्यार्थियों को जागरूक करें ताकि उनके उस समस्या को सुलझाने की तार्किकता पैदा हो, उनमें उस समस्या को सुलझाने का एक ज्ञान या उनमें एक योग्यता उत्पन्न हो। यह कहता है वो मुद्दे कोई से भी हो सकते हैं। और साथ ही साथ ये जो वर्तमान में समाज में जो भी समस्या है उसके उसके आधार पर जो हमारा पाठ्यक्रम है उसको विकसित किया जाना चाहिए, यह कहता है पॉइंट। अब जो बात है अध्ययता केंद्रित उपागम क्या होता है, अध्ययता केंद्रित जो उपागम होता है ये बड़ी ही सीधी सी बात करता है कि आपको जो भी आप है ना उन चीज़ों को ज़्यादा सीखते हैं या उस चीज़ में अपनी ज़्यादा रुचि रखते हैं जो आपकी वर्तमान की आवश्यकताओं को पूरा करती है। बस यही आपको लिखना है। देखिए यहाँ पे लिखा है कि आपकी अपनी रुचि और ज़रूरतों को पूरा करे। ठीक है, ये आप इतना नोट कर लीजिए। अब बात करते हैं आगे कि पाठ्यचर्या के विकास की प्रक्रिया। ये क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं कि भैया पाठ्यचर्या विकास में कि नहीं, अभी हमने ऑब्जेक्टिव में आपको पढ़ाया भी है कि तो पाठ्यचर्या के विकास की क्या प्रक्रिया है। देखिए, जब भी आप कोई पाठ्यचर्या का विकास करें तो आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है कि आपको आप जो हमने बताया कि एक तो छात्रों की क्या रुचि है, उनकी क्या आवश्यकता है, उस बात का तो ध्यान में रखना है। और ये आपको सबसे पहले महत्वपूर्ण बात है कि जो छात्र हैं उनकी क्या रुचि है, उनकी क्या आवश्यकता है, उसको ध्यान में रखना ताकि जो पाठ्यचर्या वो उपयोगी बनाई जा सके, वो सार्थक हो, यूज़फुल हो। यही आपको नोट करना है इसके अंदर। फिर आगे इसको मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, एक बार पढ़ देता हूँ आपको। पाठ्यचर्या का निर्माण एक विशेष प्रकार का कार्य है, पता ही आपको कि वही जो भी आप पाठ्यचर्या बना रहे कहता है एक स्पेशल टास्क है आपके लिए। इसके लिए इसमें प्राप्त किए जाने वाले उद्देश्यों तथा दिए जाने वाले अधिगम अनुभवों और पाठ्यचर्या के क्रियाकलापों द्वारा लाए जाने वाले परिवर्तनों के मूल्यांकन आदि की साफ सुथरी समझ होनी चाहिए। और कुछ नहीं, इसका कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि जब भी आप पाठ्यचर्या का विकास कर रहे हो तो ये एक तरह का स्पेशल काम है। और साथ ही साथ आपको ये जो भी विषय हैं, जो उसके उद्देश्य हैं, उसकी क्या क्रियाकलाप है पाठ्यचर्या के इन, और साथ ही साथ उनमें किस तरह के परिवर्तन आते हैं, मतलब पाठ्यचर्या में कब कब परिवर्तन आते हैं, उन सब का आपको मूल्यांकन करना है। क्या आवश्यकता है, तो आपको पाठ्यचर्या की क्या आवश्यकता है उसको ध्यान में रखना, उसमें जो परिवर्तन हो रहे हैं उन परिवर्तनों का व्यापक मूल्यांकन करना है। इस तरह आप में क्या हो, इस तरह की पूरी प्रॉपर एक क्लियर आपको समझ होनी चाहिए, साफ सुथरी समझ होनी चाहिए। नोट क्या करना है, अभी नोट करने के लिए मैं आपको हाईलाइट करा दूंगा। हमें उस क्रम को अपनाने की आवश्यकता है जिससे पाठ्यचर्या विकास के संबंध में निर्णय लिए जाते हैं। हमें यह भी निश्चित कर लेना चाहिए कि निर्णय लेने से पूर्व के सभी संबंध और विचारणीय बिंदुओं को ध्यान में रखा जाए। मतलब ये तो कह रहे हैं कि जब भी आप पाठ्यचर्या बना रहे हैं तो आपको क्या बात याद रखना है, तो आपको सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, जो पॉइंट अब मैं बोल रहा हूं वो नोट करते जाएं आप, कि सबसे पहले तो आपको छात्रों की आवश्यकता और रुचियों का ध्यान में रखना है। साथ ही साथ आपको क्या करना है, जो पाठ्यचर्या है उसके जो महत्वपूर्ण बिंदु है उन सबको ध्यान में रखना है, जो विचारणीय और महत्वपूर्ण बिंदु उनको ध्यान में रखना है, ताकि एक जो पाठ्यचर्या हो वो कैसी बनाई जा सके, उपयोगी और सार्थक बनाई जा सके। और साथ ही साथ जो पाठ्यचर्या के कुछ सो महत्वपूर्ण सोपान भी होते हैं, तो क्या वो सोपान होते हैं ये भी मैं आपको बता रहा हूँ कि जो शैक्षिक आवश्यकताओं का निर्धारण करना, क्या शैक्षिक आवश्यकता की मतलब आपकी जो शिक्षा के संबंधी क्या क्या आवश्यकता है उसका निर्धारण करना, फिर जो शैक्षिक क्या उद्देश्य है आपके उनका निर्धारण करना, साथ ही साथ जो विषय वस्तु है उसका चयन करना कि विषय वस्तु कौन सी है उसका, फिर पहले तो आप क्या करते हैं विषय वस्तु का चयन करते हैं, फिर उसको बनाते हैं, तो ये हो जाता है अगला पॉइंट गठन करना।
फिर जो अधिगम अनुभवों का चयन तथा संगठन करना और मूल्यांकन करना, तो ये सभी क्या है, एक ये अगर आप ये सभी सोपानों को ध्यान में रखते हैं, मतलब इनके चरणों को ये ध्यान में रखते हैं कि आपको क्या आवश्यकता क्या है, फिर उसके उद्देश्यों का निर्धारण करना, फिर विषय वस्तु का चयन करना, फिर उसका गठन करना, तो ये सब आप काम करते हैं तो क्या होता है, जो आपका पाठ्यचर्या बनती है वो कैसी बनती है, एक बहुत ही अच्छी और प्रॉपर बनती है। और फिर वो जब अच्छी और प्रॉपर बनती है तो वो जो भी छात्र हैं उनके लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण हो जाती है। तो देखिए, अभी भी जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वे सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें। और आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अभी मैंने जो आपको कहा था कि एक जो नेशनल फ्रेमवर्क की जो मैं बात कही थी मैंने आपको शुरू में कि 2005 में जो आई थी, मैंने आपको पढ़ाया भी है, तो वो फ्रेमवर्क की जो रिपोर्ट है वो आपको मैं रिपोर्ट अब बता रहा हूँ। तो और आपको कहीं कुछ डाउट हो तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सएप नंबर है, और साथ ही साथ आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। और अगर कोई भी स्टूडेंट मुझसे अगर कुछ बात करना चाहता हो तो वो मुझे कॉल कर सकता है। रात को साढ़े नौ से दस बजे का टाइम मैंने आपके लिए ही रखा है, तो आप इस ड्यूरेशन में कॉल कर सकते हैं। देखिए, ये जो राष्ट्र राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अंदर जो आई थी, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, मैंने आपको पढ़ाया है पूरा पूरा, उसके क्या सुझाव थे ये भी मैंने आपको बता दिए हैं। और वो क्या आई थी, किसकी अध्यक्षता में उसमें अंदर अपॉइंट हुए थे, उनका क्या कहना था, तो ये सभी बात मैंने आपको बता दी थी। और ये पूरी पूरी रिपोर्ट है तो एनसीईआरटी के द्वारा ये बताई गई थी, ये पूरी पूरी जो रिपोर्ट है ये देखिए, National Council of Education Research and Training, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के द्वारा जारी की गई है। तो इसके अंदर आपको क्या देखना है, सबसे पहले तो इसके अंदर कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं इस रिपोर्ट के अंदर जो आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं। तो वो कौन-कौन से टॉपिक हैं मैं आपको ये रिपोर्ट बता रहा हूँ। ये नेट पे अवेलेबल है, आप एन सी एफ टू दो हज़ार पाँच नेट पे लिखिए, आपको मिल जाएगी। और इस रिपोर्ट के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, और अगर आपको नहीं मिले तो फिर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, तो मैं आपको इसकी लिंक सेंड कर दूंगा, तो आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, ये रिपोर्ट के अंदर जो मैं आपको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बिंदु बता रहा हूँ वो कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु हैं, ये पूरी की पूरी रिपोर्ट है, 180 पेज की लगभग है। तो देखिए, एक तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या ये जो 1.3 है कि इसकी क्या रूपरेखा है, ये आप एक बार देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। साथ ही साथ आपके लिए इसमें क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, शिक्षा के लक्ष्य क्या है, आपको क्या है जो ये आपके इस पे ऑब्जेक्टिव बन सकता है, तो आप एक बार इसे रीड कर लीजिए। देखिए, आपको थोड़ा सा सिलेबस से हटके भी पढ़ना पड़ेगा तो आपके एक विषय पे समझ अच्छे से विकसित हो जाएगी, और 10-15 मिनट पढ़ने में कुछ नहीं जाता है। तो ये जो मैं इंपॉर्टेंट लगा रहा हूँ आपको केवल यही पढ़ना है। एक तो शिक्षा के क्या लक्ष्य हैं, एक ये 1.3, आपको नोट करना है। अब बात करते हैं हम आगे क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है पाठ्यचर्या। ये तो आपके सिलेबस में ही है, आपने खुद देखा है ये सिलेबस में लिखा हुआ, तो आपको ये जो ये पॉइंट पढ़ लेना है। ज्ञान सृजन के लिए अध्यापन अंतःक्रिया का मूल, शैक्षिक अनुभवों की रूपरेखा, ये आपको जो पॉइंट 2.4.3 है ये वाला पॉइंट आप मार्क कर लें, ये इंपॉर्टेंट है। आप अभी नोट करते जाएं क्या क्या पाठ्यचर्या में आपको ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। एक तो ये आप इसे पढ़ सकते हैं, शिक्षा शास्त्र के बारे में विवेचना विवेचनात्मक मतलब इसको डिस्क्रिप्टिव शिक्षा शास्त्र के बारे में बात करता है। नहीं, ये एक पॉइंट आप इंपॉर्टेंट लगा लें, ये आपका आ सकता है समझ के लिए, आपके लिए अच्छा है। और देखो बच्चों का ज्ञान, ये भी आपको एक बच्चे कैसे सीखते हैं, ये सब चीज़ें हैं आपको आपके सिलेबस में, तो आप इससे ये रीड कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए अगर जिन्होंने वर्ग दो लिया होगा तो वहाँ पर आपको भाषा का पेपर है एक कि भाषा, तो वहाँ पर आपके लिए ये जो पॉइंट है थ्री भाषा वाला, ये उपयोगी हो सकता है। साथ ही साथ ये विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के संबंध में जो पाठ्यचर्या है ये क्या बात करती है, ये आपको इसमें बताया गया है। और अगर इसके अंदर बात करूं मैं तो आपको ये जो कि मुक्त विद्यालय क्या है, ये मैंने आपको देखो ऑब्जेक्टिव में भी लिया था एक, आप ये से पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आप इसमें प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा क्या है, ये आप इसे आप लगा सकते हैं। जो वर्ग दो की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये यूज़फुल हो सकता है, जो बाल विकास आपका टॉपिक है वो। साथ ही साथ देखिए मूल्यांकन आपके सिलेबस में है, आपको पता है, आपने सिलेबस देखिए, आपके सिलेबस में मूल्यांकन है, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। देखिए शिक्षार्थियों का कैसे आकलन करते हैं, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, और आकलन के क्या उद्देश्य होते हैं ये आप लगा लीजिए। और बात ही बात इसके बाद अगर मैं बात करूँ कि कौन सा आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, तो देखिए समावेश, बच्चों की भागीदारी, ये पॉइंट आपको पढ़ना चाहिए। और बच्चों के क्या अधिकार है और समावेशन की क्या नीति है, ये आप इम्पोर्टेंट लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए ये पुस्तकालय को एक बार आप देख लीजिए, यह भी आपके सिलेबस में आप देखेंगे तो ये प्रयोगशाला क्या है, पाठ्यपास पुस्तकें क्या है, ये भी आपके सिलेबस में इंक्लूड है। और ये वैकल्पिक सामग्रियों की आवश्यकता है, ये सब आप देखिए आपको मिल जाएंगे सिलेबस में आपके। तो आपको ये जो मैं हाईलाइट करते जा रहा हूँ इनको आप नोट करते जाइए, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, आपको एक बार ज़रूर पढ़ लेना चाहिए इन्हें। आप इसे जनरल रीड कीजिए, इसे याद करने की कोशिश या इसके नोट्स मत बनाइएगा। केवल आपको क्या करना है, इसे जनरल रीड करना है, केवल एक बार और दो बार आपको रीड कर लेना है। जैसे बोर्ड परीक्षाएं क्या है ये पढ़ लेना है, प्रवेश परीक्षाएं क्या है, तो एक बार केवल जनरल रीड, आप इसे 20-25 मिनट से ज़्यादा बिल्कुल मत पढ़ना, जल्दी जल्दी एक बार केवल रीड करते जाना आप।
और ये देखिए गैर सरकारी संगठन जो क्या होते हैं, तो ये आप अगर थोड़ा सा इस पर भी देख सकते हैं। साथ ही साथ तकनीकी का उपयोग आप ये पढ़ लीजिए। ये आपके लिए ये सब जो पॉइंट मैंने आपको दिए हैं ऊपर, ये आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं। तो ये जो पॉइंट मैंने आपको निशान लगवाए हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और ये नवाचार को बढ़ावा देना, इनोवेशन को बढ़ावा देना, पाठ्य पुस्तकों की बहुलता, ये जो पॉइंट मैंने आपको इंपॉर्टेंट मार्क करा है इसे आप ज़रूर रीड कर लीजिए। और ज़्यादा देर आपको बिल्कुल भी इसे एक दो घंटे मत लगाइए, केवल एक बार जल्दी जल्दी रीड कर लियो, 20 से 30 मिनट इसे आप दीजिए। इससे आपकी pedagogy सब्जेक्ट पे देखिए कहीं ना कहीं बहुत अच्छी समझ विकसित होगी। एनसीईआरटी ने जारी की थी ये रिपोर्ट, तो आपको कुछ नहीं करना है, नेट पे एनसीएफ 2005 लिखिए मिल जाएगी ये रिपोर्ट। अगर आपको नहीं मिले तो आप हमें व्हाट्सअप कर देना और एनसीएफ लिख देना, एनसीएफ लिख के मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए, मैं आपको ये रिपोर्ट की लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। और thank you for watching Vijay Academy.